नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। स्वतंत्रता दिवस को खास बनाने के लिए PMmodi ने की खास अपील, देशवासियों से मांगा इस पहल में साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस वर्ष के स्वतंत्रता दिवस को खास बनाने के लिए लोगों से विशेष अपील की है। उन्होंने हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत के तहत लोगों से अपने अकाउंट के डिस्प्ले फीचर में तिरंगे की तस्वीर लगाने की अपील भी की है। 15 अगस्त को भारत अपनी आजादी का सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाने जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने पूर्व में ट्विटर हैंडल के डिस्प्ले फीचर में तिरंगे की तस्वीर लगाकर हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की। इसी के साथ उन्होंने एक ट्वीट के जरिए लोगों से अपने अकाउंट की डिस्प्ले फीचर में तिरंगे की तस्वीर लगाने की अपील भी की है। PMmodi ने लिखा, हर घर तिरंगा आंदोलन की भावना में आइए हम अपने सोशल मीडिया खातों की डीपी बदले और इन अनूठे प्रयास को समर्थन दें जो हमारे प्यारे देश और हमारे बीच के बंधन को गहरा करेगा। बिहार की चौरानवे हजार आशा कार्यकर्ता लौटेगी काम पर, तेजस्वी यादव से मुलाकात के बाद खत्म हुई हड़ताल। बिहार में 12 जुलाई से हड़ताल पर गई आशा कार्यकर्ता और आशा फैसिलिटेटर ने शनिवार को हड़ताल समाप्त करने की घोषणा कर दी है। आशा कार्यकर्ताओं ने सरकार से वार्ता के बाद ये फैसला लिया है। स्थानीय स्तर पर जनता के बीच काम करने वाली ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता अब अपने अपने काम पर लौट जाएगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सरकार ने इन्हीं मांगों पर सहानुभूति पूर्वक विचार कर उचित निर्णय लेने का आश्वासन दिया है। राज्य के आशा कार्यकर्ताओं को अब पच्चीस सौ रुपये मासिक मानदेय मिलेगा। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने आशा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक में उन्हें ये आश्वासन दिया है। इससे राज्य सरकार के खजाने पर सालाना 180 करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। बिहार में कमजोर हुआ मानसून, बारिश के लिए तीन दिनों तक करना होगा इंतजार। बिहार में अब अगले तीन दिनों तक मानसून थोड़ा कमजोर रहने वाला है। अब लोगों को तीन दिन बाद झमाझम बारिश देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार सूबे में तेरह से सोलह अगस्त तक मानसून की गतिविधियां थोड़ी कमजोर रहेगी। सत्रह अगस्त से राज्य के कई जिलों में झमाझम बारिश के आसार फिर से बन रहे हैं। दरअसल बिहार में मानसून को लेकर गुजर रही ट्रफ रेखा फिलहाल बिहार से दूर होती नजर आ रही है। इस लिहाजा से पूरे बिहार में बारिश के लिए लोगों को तीन दिन का इंतजार करना पड़ सकता है। हालांकि कहीं-कहीं बारिश का नजारा देखने को मिल सकता है। इधर राज्य में सर्वाधिक वर्षा निर्मली में तिरासी मिमी हुई। अभी मानसून ट्रफ का पश्चिमी छोर हिमालय की तलहटी की ओर है, जबकि इसका पूर्वी छोर बहराइच, सीतामढ़ी, किशनगंज से होकर मणिपुर तक है।
बिहार में बाढ़ जैसे हालात, कटिहार में कोसी और महानंदा खतरे के निशान के ऊपर, गंगा भी उफान पर। गंगा व कोसी और इसकी सहायक नदियों के जलस्तर में लगातार वृद्धि दर्ज की जा रही है। कटिहार जिले के कुरसेला ब्रिज के समीप कोसी नदी का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर गया है। कोसी और महानंदा के साथ ही गंगा और बूढ़ी गंडक भी उफान पर है। कटिहार में गंगा चेतावनी व खतरे के निशान के बीच बह रही है। यहाँ मनिहारी और झारखंड के साहेबगंज के बीच गंगा नदी में जया जलयान व नाव के परिचालन पर प्रशासनिक स्तर के अगले आदेश तक के लिए रोक लगा दी गई है। पूर्णिया में जिले से होकर गुजरने वाली नदियां महानंदा, परमान, कन, कनकई आदि सभी नदियों का जलस्तर बढ़ा हुआ है, लेकिन सभी खतरे के निशान से नीचे बह रही है। मधेपुरा में कोसी सहित सहायक नदियों के जलस्तर में बढ़ोतरी हुई है। राज्य में एक महीने में एक दिन भी कक्षा से नहीं आने वालों का कटेगा नाम, कॉलेज प्राचार्यों को भेजा गया पत्र। बीआरए बिहार विश्वविद्यालय के विभिन्न पीजी विभागों और कॉलेजों में स्नातक और पीजी कोर्स में नामांकन के लेकर कक्षाओं से लगातार अनुपस्थिति रहने वाले विद्यार्थी के खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई है। जिन विद्यार्थियों की उपस्थिति 75 प्रतिशत से कम होगी, उन्हें किसी भी हाल में परीक्षा फॉर्म भरने नहीं दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि सख्ती बढ़ने के बाद कॉलेजों में विद्यार्थियों की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है। बकरी पालन के लिए सरकार देगी 50 से 60 प्रतिशत अनुदान, बेरोजगारों को मिलेगा प्रोत्साहन। जानिए क्या है पूरा योजना। राज्य को बकरी पालन व मांस उत्पादन क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार बड़ी पहल करने जा रही है। पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन विभाग रोजगार सृजन के लिए समेकित बकरी एवं भेड़ विकास योजना के तहत 50 से 60 प्रतिशत अनुदान देगा। साथ ही बैंक ऋण के ब्याज पर भी 50 प्रतिशत अनुदान का प्राविधान किया गया है। सरकार ने इसके लिए चालू वित्त वर्ष में तत्काल तेरह करोड़ रुपए बजट का प्राविधान किया है। 20 बकरी व एक बकरा, 40 बकरी व दो बकरा और 100 बकरी व पांच बकरा के पालन के लिए सरकार बेरोजगारों को प्रोत्साहन देगी। बिहार में बारिश के बाद सब्जियों की फसल पर पड़ा असर, कीमत में लगी आग। बिहार में बारिश के बाद सब्जियों की फसल खराब हुई है, कीमत पर वर्षा का असर पड़ी है। वहीं अब कई तरह के सब्जियों के भाव में इजाफा हुआ है। बारिश की वजह से पिछले तीन चार दिनों में हरी सब्जियों की कीमत में दस रुपए से अधिक की बढ़ोतरी हो चुकी है। इन दिनों ज्यादातर हरी सब्जियों की कीमत 40 से 50 रुपए प्रति किलो के ऊपर है। सब्जियों में सबसे महंगा छोटे आकार का चटैल एक सौ साठ रुपए प्रति किलो तो फर, फरसबीन एक सौ चालीस रुपए प्रति किलो शनिवार को बिका। वहीं धनिया पत्ता दो सौ रुपए किलो और हरी मिर्च 80 से सौ रुपए प्रति किलो के भाव पर बिकी। कढ़ी पत्ता दो सौ रुपये प्रति किलो बिक रहा है। सब्जी विक्रेताओं की माने तो आने वाले कुछ दिनों में सब्जियों के दामों में वृद्धि देखने को मिल सकती है। टमाटर के अलावा नेनुआ, भिंडी, परवल, करेला, बैगन जैसी कई सब्जियां भी महंगी हो गई है।
स्वतंत्रता दिवस पर कड़ी सुरक्षा, पटना में तैनात रहेंगे 1100 सुरक्षाकर्मी। बिहार की राजधानी पटना के साथ ही राज्य भर में स्वतंत्रता दिवस के मौके पर कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए जाएंगे। पटना में 1100 से अधिक सुरक्षाकर्मी की तैनाती की जाएगी। 24 घंटे कर्मी तैनात रहेंगे। गांधी मैदान में दर्शक दीर्घा में वाटर प्रूफ शेड लगाया जाएगा, इसकी तैयारी की जा रही है। साठ हजार बर्फ फीट में दर्शक दीर्घा तैयार किया गया है। इसके ऊपर वाटर प्रूफ शेड का निर्माण किया जाएगा। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर शहर के गांधी मैदान में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में दर्शकों की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए वाटर प्रूफ शेड लगाया जाएगा। दुनिया की कोई ताकत हाजीपुर सीट से चुनाव लड़ने से नहीं रोक सकती, चाचा पारस का चिराग पर पलटवार। हाजीपुर लोकसभा सीट को लेकर चाचा पशुपति पारस और भतीजा चिराग पासवान के बीच जुबानी जंग छिड़ गई है। दोनों ही नेता इस सीट से चुनाव लड़ने को लेकर अपने अपने दावे कर रहे हैं। कुछ दिन पहले चिराग पासवान ने कहा था कि मैं चाहता हूं कि हाजीपुर सीट से मेरी मां चुनाव लड़े। इस बीच राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने कहा कि 2024 लोकसभा चुनाव में दुनिया की कोई ताकत मुझे हाजीपुर से चुनाव लड़ने से नहीं रोक सकती। रविवार को एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए हाजीपुर पहुंचे पशुपति पारस ने ये बातें कही। चिराग पासवान का नाम लिए बिना ही पशुपति पारस ने कहा कि कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं। इस क्षेत्र को लेकर जितनी भी भ्रामक खबरें चल रही है वो बारिश के दौरान मेढकों के शोर मचाने जैसी है। पशुपति पारस ने कहा कि हाजीपुर की जनता ने 1977 से लगातार मुझे और मेरे बड़े भाई रामविलास पासवान को काफी सम्मान दिया। 2019 के लोकसभा चुनाव में हमारे नेता रामविलास पासवान ने यहां से चुनाव नहीं लड़कर मुझे यहां से चुनाव लड़वाया था। हाजीपुर की जनता का सेवा करने और हाजीपुर की विरासत मेरे कंधे के ऊपर सौंपी थी, जिसका निर्वहन मैं करूंगा। के के पाठक के फैसले से कोचिंग एसोसिएशन नाराज, नीतीश से करेंगे के के पाठक की शिकायत। बिहार के शिक्षा विभाग का डोर जब से के के पाठक के हाथों में है, रोज दिन कुछ न कुछ बदलाव हो रहा है। पाठक ने अब सरकारी स्कूलों के अलावा कोचिंग संस्थाओं पर भी अंकुश लगाया है, ताकि कोचिंग जाने के बजाय छात्र छात्राओं का स्कूल न छूटे। बता दें कि सुबह नौ बजे से शाम चार बजे तक बिहार में सभी कोचिंग संस्थान बंद रहने का आदेश मिला है। के के पाठक के इस आदेश से कोचिंग एसोसिएशन फॉर भारत नाराज है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के फैसले को लेकर कोचिंग एसोसिएशन ने कहा कि इस फैसले से यहां के बच्चे कोटा, दिल्ली जैसे शहर में पढ़ने चले जाएंगे। कोचिंग एसोसिएशन ऑफ भारत के सचिव सुधीर कुमार सिंह ने कहा कि बिहार में कोचिंग संस्थान बंद करने से सात से आठ लाख रोजगार प्रभावित होंगे।
स्वतंत्रता दिवस तक रेलवे ने पार्सल बुकिंग पर लगाई रोक, बिहार से दिल्ली नहीं जाएंगे किसी तरह के पार्सल। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए रेलवे ने बड़ा फैसला लिया है। रेलवे ने एहतियात के तौर पर नई दिल्ली समेत दिल्ली और एनसीआर के स्टेशनों के लिए 15 अगस्त तक किसी भी तरह के पार्सल बुकिंग पर रोक लगा दिया है। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए 15 अगस्त तक दिल्ली एनसीआर के सभी स्टेशनों के प्लेटफॉर्म को खाली रखने का निर्देश दिए गए हैं। नई दिल्ली जाने वाली ट्रेनों में विशेष सतर्कता बरती जा रही है और पटना समेत राज्य के सभी स्टेशनों पर सभी गतिविधियों पर नजर रखी जाएगी। बिहार के उच्च शिक्षण संस्थानों में जल्द निकलेगी बम्पर सरकारी नौकरी, के के पाठक ने मांगी है रिक्तियों की सूची। शिक्षा विभाग द्वारा उच्च शिक्षण संस्थानों के खाली पड़े पदों को भरने की तैयारी हो रही है। विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने सभी विश्वविद्यालयों से रोस्टर क्लियरेंस कर रिक्तियों की सूची 30 अगस्त तक देने को कहा है। सभी रिक्तियां आने के बाद विभाग के स्तर से उसकी समीक्षा होगी। इसके बाद ही खाली पदों को भरने का काम शुरू होगा। अनुमान है कि उच्च शिक्षण संस्थानों में विभिन्न स्तर के करीब 8000 पद खाली है। बीते सप्ताह कुलपतियों की बैठक में उच्च शिक्षण संस्थानों में खाली पड़े पदों को भरने की मांग शिक्षा विभाग से की गई थी। जल्द ही थालियों में लौटेगा टमाटर, केंद्र सरकार ने लिया बड़ा फैसला, अब घट सकता है टमाटर के दाम। छठे छले कई चले चले कई महीनों से टमाटर के बढ़ने दाम से लोगों का जायजा जायका बिगाड़ दिया है। लोगों की थालियों से टमाटर गायब हो गया है। लगातार बढ़ते दामों के कारण लोगों ने टमाटर खरीदना ही छोड़ दिया है। जानकारी के अनुसार पिछले तीन महीनों में थोक बाजार में टमाटर की कीमतें 1400 प्रतिशत से अधिक बढ़कर एक सौ चालीस रुपये प्रति किलो हो गई। बता दें कि सरकार अब कुछ ऐसा करने जा रही है जिससे कि एक बार फिर अब टमाटर को अपनी थालियों में देख सकेंगे। दरअसल केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बताया था कि टमाटर के बढ़ते दाम को देखते भारत अब नेपाल से टमाटर का आयात करेगा, जिसकी पहली खेप भी जल्द ही पहुंच जाएगी। पहले खेप की टमाटर को वाराणसी, लखनऊ और कानपुर शहरों में पहुंचने की संभावना है। बिहार शिक्षक भर्ती पर अब बीपीएससी ने लिया बड़ा निर्णय, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इस रोक से किया इनकार। बिहार में एक दशमलव सात जीरो लाख शिक्षकों की नियुक्ति के लिए मामले में आए दिन नए उलझन सामने आते रहते हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में बीएसटीसी की करने वाले उम्मीदवारों को बड़ी राहत दी है। सुप्रीम कोर्ट ने प्राइमरी स्कूल में टीचर के लिए बीएड धारक को अपात्र घोषित कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले के बाद ऐसी खबरें आने लगी है कि बिहार में अब शिक्षक भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगा दी जाएगी। इसे लेकर अब बीपीएससी की ओर से स्पष्ट किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आलोक में परीक्षा रोकने की कोई योजना है, यानी परीक्षा अपने तय समय पर होगी। बीपीएससी चेयरमैन अतुल प्रसाद ने रविवार को सोशल मीडिया पर इस संबंध में जानकारी दी।
उन्होंने कहा कि बिहार शिक्षक भर्ती पर किसी तरह की रोक नहीं लग रही है। एक दशमलव सात ज़ीरो लाख शिक्षक नियुक्ति में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया पर रोक की कोई योजना नहीं है, यानी परीक्षा तय समय पर होगी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद परीक्षार्थी भ्रम में है, ऐसे में उन्हें ये भ्रम न रहे कि बिहार शिक्षक भर्ती पर किसी तरह की रोक लगेगी।